Hello friends, मैं हूं गीता और आज हम बनाने वाले हैं एकदम होटल स्टाइल इडली। एकदम सॉफ्ट बनेगी, स्पंजी बनेगी और उसी के साथ बनाने वाले हैं एकदम खट्टी मीठी चटपटी सी सांभर और चटनी। खाने में बड़ी गजब की लगेगी। इस तरीके से आप एक बार घर में बना लेंगे ना तो बाहर की खाना तो भूल ही जाएंगे। घर पे बनाइए, बहुत ही सस्ते में बनकर तैयार हो जाती है और पूरे परिवार के साथ बैठ के खाने में जो मज़ा आता है ना वो होटल में बिल्कुल भी नहीं आता है। एक बार ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई करें, सभी को बहुत पसंद आएगी। मिनटों में बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बड़े साइज़ का बाउल ले लिया है, उसमें लेंगे हम सूजी। यहाँ मैंने दो कप सूजी ली है। तो आज हम इडली है जो सूजी से बनाने वाले हैं, जो फटाफट बनेगी, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। आप चाहे तो दाल चावल से भी बना सकते हैं। दो कप सूजी ली है, इसमें हम एक कप से भी कम दही डालेंगे। आप दही की जगह छाछ भी ले सकते हैं। और उसी कप से हम एक कप पानी डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी हमें नॉर्मल वाली लेनी है, ज़रूरी नहीं है कि मोटी लेनी है या पतली लेनी है। जो भी सूजी आपके घर में है वो सूजी आप इसमें ले सकते हैं। और suji ki idli बहुत ही अच्छी बनती है, एकदम सॉफ्ट होती है, स्पंजी होती है और एकदम खाने में ऐसे दानेदार सी लगती है। तो मुझे तो suji ki idli बहुत अच्छी लगती है। आपको कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताना। एक कप पानी और डाल देते हैं इसमें और अच्छे से मिला लेते हैं। अभी हमें इसका घोल तैयार नहीं करना है, बस हमें सूजी को अच्छे से भिगो देना है ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए, सॉफ्ट हो जाए। तो बस सूजी को हमने अच्छे से भिगो लिया है। इसको ढक के हम साइड में रख देंगे अच्छे से सेट होने के लिए, जब तक हम दूसरी चीज़ों की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है और यहाँ हमने एक कप जो तुअर की दाल होती है ना उसको मैंने 10 मिनट पहले पानी में भिगो दिया था। अभी हमने अच्छे से धो के ले ली है। ये दाल खाने में बहुत अच्छी लगती है। आप बिना इडली भी इसको रोटी के लिए भी बना सकते हैं। 100 ग्राम मैंने लौकी ली है, उसको छील के छोटे-छोटे पीसों में कट कर लिया है। आप अपने मनपसंद कोई भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच नमक डाल देंगे और वन फोर्थ चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे और इसमें दो गिलास पानी डाल देते हैं। उसके बाद हम ढक के इसको गैस पे चढ़ा देते हैं और लगभग हमें इसमें चार से पाँच सीटी लगानी है। चार सीटी तो लगानी ही लगानी है। तो जब तक हमारी इसमें सीटी आ रही है, जब तक हम चटनी बना लेते हैं। तो एक जो कच्चा नारियल होता है ना, जो पानी वाला, एक छोटे साइज़ का नारियल था वो लिया है मैंने। उसको हमने काट के ऊपर का जो भाग था ना ब्लैक वाला, उसको छील लिया है। दो चम्मच हमने लिए है मूंगफली। मूंगफली को हमने थोड़ा सा भून लिया था और छिलके निकाल लिए हैं। दो चम्मच ही हमने लिए हैं। जो भुने हुए चने होते हैं ना, जिसे भूंगड़े भी बोलते हैं, वो वाले। ये ना हो तो भी कोई बात नहीं, इसके बिना भी बना सकते हैं आप। एक इंच के करीब अदरक का टुकड़ा लिया है, तोड़ के डाल देते हैं।
उसके बाद दो हरी मिर्च ली है, वो भी डाल देते हैं। ये चटनी खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, आप इसको एक बार बना के कई दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। एक चम्मच के करीब हमने नींबू का रस लिया है। यहाँ पे हमने एक बंच के करीब लिया है धनिया और पुदीना, दोनों मिक्स लिए हैं। ये देखिए अच्छे से इसको धो के इसका पानी सुखा लिया था। उसके बाद डाल देते हैं इसमें। एक चम्मच डालेंगे हम नमक, या स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। दो चम्मच डाल देंगे हम एकदम बढ़िया सा ताज़ा दही, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद आधी गिलास पानी डाल देते हैं इसमें। पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अच्छे से हमने इसको पीस लिया है। यदि आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो इसमें पानी और ऐड कर दीजिए। अभी एकदम परफेक्ट है। पहले पानी ज़्यादा नहीं डालें वरना बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी तो फिर उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। यदि गाढ़ी होगी तो तो उसमें पानी डाल सकते हैं हम। तो ये देखिए हमारी एकदम बढ़िया सी फटाफट से बनने वाली चटनी तैयार है। इसमें लगाएंगे हम तड़का। तो एक चम्मच तेल लिया है, तेल गर्म हो जाए तब जीरा और राई डाल देंगे। चुटकी भर हींग डाल देते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें कड़ी पत्ते, तो आठ दस कड़ी पत्ते डाल देते हैं। एक सूखी मिर्च ली है, उसको मैंने तीन टुकड़े कर लिए हैं। तो ये तड़का डालेंगे हम चटनी के ऊपर। कितनी आसान है इस चटनी को बनाना और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इडली के साथ खाइए, डोसों के साथ खाइए, पराठों के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये लीजिए हमारी इडली की चटनी बनकर तैयार है। अभी हम दाल बना लेते हैं। तो उसके लिए एक चम्मच ऑयल गर्म हो जाए तब इसमें जीरा और राई डाल देते हैं। आठ दस पत्ते डाल देते हैं कड़ी पत्ते के। और उसके बाद हमने सब्जियों में लिया है दो हरी मिर्च, एक बड़े साइज़ का प्याज इस तरह से स्लाइस में कटा हुआ, एक कैरी ली है छोटे साइज़ की और एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है। यहाँ सब्जी अपने मनपसंद ले सकते हैं, जो आपको सब्जी इसमें सांभर में पसंद है वो सब्जी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मिर्ची के बाद हम प्याज डाल देते हैं और प्याज को हमने बिल्कुल पतला काटा है, बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से पतला प्याज कटा हुआ। ज़्यादा बहुत ज़्यादा सब्ज़ी मुझे सांभर में पसंद नहीं है क्योंकि फिर वो सब्जियों का ही टेस्ट आता है, सांभर का टेस्ट आता ही नहीं है। चुटकी भर इसमें हींग डाल देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। कैरी मैंने इसमें इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसमें खट्टापन चाहिए हमें, तो खटाई के लिए या तो हम नींबू का रस डालते हैं या फिर जो नींबू सत वगैरह होता है वो डालते हैं। लेकिन अभी कैरी की सीज़न है तो मैंने यहाँ पे कैरी डाल दी है, जो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और हमारी सांभर में खट्टापन भी आ जाएगा। तो कैरी और टमाटर डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद सूखे मसालों में एक चम्मच फुल भर के लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच धनिया का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक और हल्दी हमने दाल में भी डाला था और आधे चम्मच से कम हल्दी का पाउडर डाल देते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं।
बिल्कुल Simple तरीके से बनेगी, लेकिन खाने में इतनी चटपटी, टेस्टी और एकदम खट्टी मीठी सी बनेगी। मुझे ना इडली से ज़्यादा सांभर अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। इसको आप ऐसे ही रोटी सब्ज़ी के साथ बना के साथ में पियेंगे ना तो भी इतना अच्छा टेस्ट आएगा उसका कि बहुत ही बढ़िया लगेगा वो। तो इस तरह से आप Simple तरीके से बना सकते हैं सांभर, बहुत ज़्यादा सब्जियों की ज़रूरत नहीं है इसमें। Simple, जितना Simple होगा उतना अच्छा लगेगा वो पीने में। और इधर हमारा मसाला पक रहा है और हमारी दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। इसमें हमने पाँच सीटी लगा ली थी, तो पाँच सीटी में हमारी दाल अच्छे से गल चुकी है और जो लौकी हमने डाली थी ना उसमें, वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो ये दाल हमारी अच्छे से सेट है, इसको डाल देंगे हम इसके अंदर। काफ़ी लोग होते हैं जो बैंगन, गाजर और मूली वगैरह बहुत सारी चीज़ें सांभर में ऐड कर देते हैं, लेकिन मुझे ये सारी चीज़ें पसंद नहीं है इसमें। आपको पसंद है तो इसमें ऐड कर सकते हैं सब्जियों की जगह, जैसे मैंने उस टाइम प्याज वगैरह किया ना, उस टाइम आप इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर उसको मिला दिया है अच्छे से सारे मसालों के साथ और उसको मीडियम आंच पे अच्छे से पकने देते हैं। इधर हमारी सूजी भी अच्छे से सेट हो चुकी है, देखिए एकदम थोड़ी सी फूल गई है और अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें और पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो लगभग मैं इसको अच्छे से सेट करने के लिए एक गिलास पानी डालूँगी पूरा। अभी मैंने आधी गिलास से थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है और अच्छे से इसको मिला लेते हैं। अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा पानी हम इसमें और मिला देते हैं। एकदम इस टाइप का बैटर चाहिए आपको, देख सकते हैं आप। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच नमक। अब नमक में थोड़ी सी वो मसालों के साथ रहता है ना, तो हल्की सी कोई हल्दी मिक्स हुई हुई है उसमें, ऊपर गिर गई थी, तो आप ये मत सोचना कि नमक का कलर ऐसे कैसे आया है। नमक डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं और जितनी हमने इडली एक बार में बनानी है ना, उतना हम घोल बाहर निकालेंगे और उसमें हम इनो डालेंगे। तो उसके बाद हमने यहाँ पे आधा चम्मच इसमें इनो डाल दिया है और इनो डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से एक्टिव हो जाए। आप इनो की जगह बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं, जिसे मीठा सोडा बोलते हैं। मैंने यहाँ पे इनो लिया है और अच्छे से इसको मिला लेते हैं। सारे में हम इनो एक साथ नहीं मिलाएंगे क्योंकि एक बेंच जब तक हमारा अच्छे से वो स्टीम होगा ना, दूसरा हमारा इनो डाला हुआ ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमने जितनी इडली एक बार में बनानी है उतने ही गोल में हम इनो मिलाएंगे। फिर यहाँ पे हमने इस, इडली वाले स्टैंड ले लिए हैं। आपके पास ये नहीं है तो आप जो छोटी-छोटी कटोरियाँ होती है घर में वो ले सकते हैं, उसमें भी बहुत ही अच्छी सी इडली बन जाती है। तो इसमें हमने अच्छे से तेल लगा लिया है और हम एक एक चम्मच बैटर इसमें डाल देते हैं। इसको फुल ऊपर तक नहीं भरना है, हल्का सा ऊपर से खाली रखना है।
ये देखिए, इस तरह से हम सारा घोल इसमें भर लेंगे और इधर हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ हमने पानी ले लिया है और इसमें जो हमने नींबू का रस निकाला, उसके बाद जो छिलके होते हैं ना, वो हमने इसमें डाल दिए हैं। इससे क्या होगा, हमारा जो बर्तन होगा ना इडली वाला, वो बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा, बिल्कुल ऐसा कैसा रहेगा। उसके बाद हम रख देते हैं सारी इडली और ऊपर से इसको ढक देते हैं और लगभग हम इसे पंद्रह से सोलह मिनट अच्छे से स्टीम होने देंगे। इधर हमारी सांभर भी बनकर तैयार है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से, पक चुकी है, बढ़िया सी ये घुट चुकी है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें लगभग दो चम्मच के करीब चीनी और आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें गरम मसाला। आप गरम मसाले की जगह सांभर मसाला भी ले सकते हैं, लेकिन मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ। और अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे, गैस बंद कर देंगे और ये हमारी चटपटी और टेस्टी सी सांभर बनकर तैयार है। इधर हमारी इडली भी अच्छे से स्टीम हो चुकी है, लगभग पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं इसे स्टीम होते हुए। तो इसको चेक कर लेते हैं हम। बहुत ही अच्छी बनती है, एकदम सॉफ्ट, जालीदार और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसको अच्छे से पहले ठंडा होने दे, गरम-गरम इडली नहीं निकलेगी और हाथ भी जल जाएंगे और सही से निकल भी नहीं पाएगी, तो हल्का सा ठंडा कर ले इसे। फिर उसको इस तरह से हाथ से अंगुलियों से निकाल ले, फिर चम्मच से या चाकू से भी आप इसको निकाल सकते हैं, आराम से निकल जाती है क्योंकि स्टैंड में हमने तेल लगाया था तो आराम से निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। झटपट से बनने वाली रेसिपी है और खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी, खासकर बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, फेवरेट बन जाएगी बच्चों की। और ये देखिए हमारी चटपटी टेस्टी खट्टी मीठी सी सांभर और ये एकदम जायकेदार मज़ेदार इसकी नारियल की चटनी है ना, एकदम मज़ेदार रेसिपी, फटाफट बनेगी और खाने में बहुत ही गजब की लगेगी। इस तरीके से आप घर में बनाओगे तो बाहर जाना तो भूल ही जाओगे। अपने फैमिली के साथ बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि रेसिपी आपको कैसी लगी है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।